अमरो हमें दिर रात जंगल में तेंदुआ कुए में जागे रहा कुए में तेंदुआ गिरने की जानकारी मिलते ही गाउंवाले जमा हो गए और वन विभाग और पुलिस को इसकी सूच न दी गटना की जानकारी मिलते ही पुलिस और वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची और तेंदुए को कुए से बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है लेकिन इतने घंटे बाद भी तमाम कोशिशें नाकाम रही पीलिभीत से आई रेस्क्यू टीम भी तेंदुए को कुए से बाहर नहीं निकाल पाई अब मंगलवार को फिर से तेंदुए को बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है अब मगलवार को फिर से बाहर निकालने की कोशिश की तो जरामियों की माँ और इस सीदी को देखते हुए हम लोगा ने इसको टेंकोलाईज करके और इसका रेस्कू किया जाना उचिश समझा करम में हमने टेंकोलाईजन का प्रियास किया है लेकिन अभी वह जो काफी है टेंकोलाईज नहीं हो पा रहा है तो अभी हम बेट करेंगे यदि इस बीच में वह बेहोस हो जाता है तो हम इसको अभी रेस्कूइस करके और इसके निच्राल हैबिटेट में उपर से परमिश करेंगे लेकिन यह है कि इनता के हिसमें हम लोग बंसी वाला मेहर पूर में कुछ लोग अपने खेट की रखवाली कर घर वापस जा रहे थे इसी दोरान वो रास्ते में बैटरी की लाइट जला कर चल रहे थे अचानक सामने तेंदुव दिखाई दिया जिसके बाद उन्होंने उसके मुहू पर लाइट जलाए रखी लाइट देख अचानक से तेंदुव पीछे हड़ता चला गया इस दोरान वो सड़क किनारे कुए में जा गिरा कुए की गहराई 15 फीट मानी जा रही है कुए में तेंदुव गिरने की सूचना मिलते ही मौके पर लोगों के भीड जमा हो गए आज पास के गाउं के लोग भी मौके पर पहुच गए और तेंदुव को कुए से निकालने की कोशिश की लेकिन अब तक नहीं निकाल पाए है फिलाल वन विभा की टीम मौके पर पहुंची है और लगातार तेंदुए को सही सलामत कुए से बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है बता दें की राहत वाली बात ये है कि कुए में पानी नहीं है जिसके बाद में जो गाउं के व्यक्ति पानी देकर खित से लोट रहे थे उन्होंने सीधी टोर्च जो उसके टेंदुए के उपर लगाई उसके दोरान उसे चकाचोंद लगने के बाद में वो कुए में गिर गया और लगातार जो है रखवाली के लिए गाउं के लोग जो भी सूचना दी, सूचना के बाद में वन विभाग की टीम मौके पर पहुची और सुभा से ही लगवग 20 गंटे बीच चुके हैं रेस्क्यू लगातार जारी है लेकिन अभी तक भी सफलता वन विभाग की टीम को नहीं मिली है आपको तस्वीरे हम दिखा दे कि किस तर रहे हैं वन विभाग के उन्होंने दे चुके हैं और अभी तक वन विभाग की टीम को पूरी तरह से सपलता नहीं मिली है अमरोहा से पंजाब केश्री टीवी मौहम्मद आसिक हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई